इस वीडियो के अंत तक बने रहिए। इस वीडियो के अंदर मैं आपको महादेव के कुछ ऐसे चमत्कारों के बारे में बताऊंगा जिसको सुनने के बाद आप बहुत ज़्यादा हैरान होने वाले हैं। Welcome to my YouTube channel. तो स्वागत है आप सबका हमारे यूट्यूब चैनल के अंदर। ये बात शुरू होती है दिल्ली की एक छोटी सी जगह से, जहाँ पे महादेव की भक्त फैमिली रहा करती थी। इस भक्त फैमिली ने कभी भी महादेव के आगे विनती, प्रार्थना और पूजा करनी उनकी कभी नहीं छोड़ी। महादेव इस चीज़ से काफ़ी ज़्यादा प्रसन्न होते थे और उनके ऊपर हमेशा अपनी कृपा बना के रखते थे। आप सभी लोग जानते हैं महादेव काफ़ी ज़्यादा दयालु भगवान हैं। उनके आगे हम छोटी से छोटी विनती और बड़ी से बड़ी विनती अगर सच्चे दिल से करते हैं तो उस बात को वो बहुत जल्द मान के हमारी विनती प्रार्थनाओं को पूरी करते हैं। अगर आप भी महादेव के आगे विनती प्रार्थना करते हैं तो वह आपकी भी पूरी ज़रूर करेंगे। दिल्ली के अंदर ये जो छोटी सी फैमिली रहा करती थी, इस फैमिली के अंदर दो इनके बेटे थे और साथ ही साथ माँ बाप थे। इनके माँ बाप को काफ़ी ज़्यादा दिक्कत परेशानियों का सामना करना पड़ता था कभी-कभी जब इनके घर के अंदर पैसों का मामला आता था, क्योंकि जो इसके पिताजी थे वो काफ़ी ज़्यादा कम पैसा कमा पाते थे। बैटरी ऑटो उसके पिताजी चलाते थे, जिसकी वजह से उतना पैसा नहीं आ पाता था जितने पैसे का पूरे के पूरे घर में खर्च अच्छे से चल पाए। इस छोटी सी दिक्कत की वजह से उनके घर के अंदर काफ़ी ज़्यादा बड़ी बड़ी दिक्कत परेशानियाँ आती थी, लेकिन उन्होंने तभी भी महादेव के आगे विनती प्रार्थना और साथ ही उनकी महिमा करना नहीं छोड़ा। हर दिन उनकी महिमा और साथ ही साथ उनकी पूजा करने के कारण महादेव उन पे प्रसन्न ही रहते थे। उनको कभी भी भूखे पेट सोना नहीं पड़ता था, क्योंकि उनका हर काम महादेव कुछ ना कुछ करके कर ही देते थे, क्योंकि महादेव काफ़ी ज़्यादा दयालु हैं। लेकिन इन चीज़ से तो उनका परिवार आगे निकल गया था, लेकिन एक बड़ा सा काल जो उनके ऊपर आने वाला था, उस काल का नाम था पैरालाइज। उसके पिताजी को पैरालाइज हो गया। उसके पिताजी बैटरी रिक्शा चलाते थे। अब उनके घर के अंदर खाने का काम भी नहीं हो पा रहा था, लेकिन उनके घर के अंदर थोड़ा बहुत बचा खाना था, उसकी वजह से उनका घर चल रहा था। लेकिन उसके जो पिताजी थे वो अस्पताल के अंदर भर्ती थे। उसके पिताजी के लिए उनके घर के अंदर काफ़ी कम पैसा बचा था उनकी दवाइयों के ऊपर लगाने के लिए। इस दिक्कत की वजह से उनको काफ़ी ज़्यादा परेशानी हो रही थी, लेकिन महादेव की विनती प्रार्थना करने के कारण महादेव उनके ऊपर हमेशा कृपा बना के रखते थे। एक दिन जब उनके पास बिल्कुल भी पैसा नहीं बचा था अस्पताल के अंदर लेके जाने के लिए, तो फिर महादेव ने अपना चमत्कार दिखाना शुरू किया। उनका पूरा का पूरा परिवार उनके पिताजी के लिए विनती प्रार्थना और पूजा कर रहा था कि जल्द से जल्द उनके पिताजी जल्द से जल्द ठीक हो जाएं, और महादेव ने उनकी ये बात जल्द से जल्द मानी और इस बात को मानते हुए महादेव ने अपना चमत्कार दिखाया। जिस वक्त पे उनके घर के अंदर बिल्कुल भी पैसा नहीं था, उस वक्त पे महादेव ने किसी ना किसी रूप के अंदर आके उनकी मदद करी।
एक भला इंसान हॉस्पिटल के अंदर आया और हॉस्पिटल के अंदर आने के बाद उन्होंने पूरा का पूरा उनका खर्च उठाया और उठाते ही उन्होंने दो तीन लाख रुपए की उनकी मदद की। और साथ ही साथ बात यहीं तक ख़त्म नहीं होती, उनके पूरे घर का सामान वगैरह भी उनको ख़रीद के दिया, चाहे उनके घर के अंदर कोई खाने पीने का सामान हो या फिर किसी दवाइयों का सामान हो, उनका सारा का सारा काम उस भले इंसान ने किया। और उस इंसान का नाम था शंभू। आपने बिल्कुल सही सुना, उस इंसान का नाम था शंभू। और बाद में जब उसके पिताजी ठीक हुए, ठीक होने के बाद उन्होंने पूछा कि इतना सारा पैसा आया कहाँ से, हमारे घर पे तो बहुत कम पैसा था, क्योंकि मैं बैटरी रिक्शा से जितना पैसा कमा पाता था उतने पैसे थे, इतना सारा काम तो नहीं हो सकता था। तो फिर तो इस बात को बोलते हुए उनके बच्चों ने ये बताया कि एक शंभू नाम के भले इंसान आए थे जिन्होंने सारा का सारा खर्च उठाया। तो फिर उसके पिताजी ने कहा कि महादेव का नाम होता है शंभू, महादेव के कई नामों के अंदर एक शंभू नाम भी है उनका। और साथ ही साथ और इस बात को सुन के उनके पूरे परिवार ने महादेव का काफ़ी ज़्यादा शुक्रिया किया और साथ ही साथ उनकी काफ़ी ज़्यादा पूजा करी। और जैसी ही उनकी परिस्थितियाँ धीरे धीरे ठीक होती रही, उस वक्त पे महादेव का उन्होंने लंगर करवाया और साथ ही साथ मंदिर के अंदर भी दान दिया। महादेव इन चीज़ों से उनके ऊपर और भी ज़्यादा कृपा करेंगे, जहाँ तक हमारा मानना है। अगर आप भी ऐसी महादेव के आगे विनती, प्रार्थना और पूजा उनकी करते हैं तो महादेव आपकी भी ज़रूर सुनेंगे और आपको काफ़ी ऊंचाइयों तक लेके जाएंगे। अगर ये वीडियो आपको अच्छी लगती है तो आप इस वीडियो को लाइक कर सकते हैं और साथ ही साथ ऐसी और वीडियोस को देखने के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ऑन करके ऐसे और वीडियोस को भी पा सकते हैं। ऐसे और वीडियोस हमारे चैनल के अंदर भी कई सारे भरे हुए हैं, आप उन्हें जाके भी देख सकते हैं। अब मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए बाय।